और देश के दक्षिणी राज्यों में भी बाढ़ ने कहर बरपा रखा है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के कई जिले बाढ़ की चपेट में हैं। वहीं कर्नाटक में भी सैलाब की वजह से लोगों का जीना मुहाल हो गया है। उसी पर हमारी ये खास रिपोर्ट देख लीजिए।
केरल में पिछले कुछ दिनों में हुई मूसलाधार बारिश और तेज हवाओं ने भारी तबाही मचाई है। लगातार हो रही बारिश के बाद पेरियार नदी का जलस्तर बढ़ने से कोच्चि में अलुआ महादेव मंदिर पानी में डूब गया। राज्य के कासरगोड, कोझिकोड और वायनाड जिलों में भी नदियां उफान पर हैं, जिसके चलते लोगों को घर छोड़कर राहत शिविरों में शरण लेनी पड़ रही है। आंध्र प्रदेश में भीषण बाढ़ की आशंका बढ़ गई है। गोदावरी नदी के भयंकर रूप लेने की वजह से ज्यादातर पश्चिमी गोदावरी और कोनसीमा जिलों के कई गांवों के जलमग्न होने का खतरा बढ़ गया है। मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी बाढ़ से हुई तबाही का आकलन करने के लिए आज दोपहर हवाई सर्वेक्षण करेंगे। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के कई जिले बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। कर्नाटक में बारिश और बाढ़ की वजह से अब तक कई लोगों की जान जा चुकी है। मुख्यमंत्री बासवराज बोम्मई ने लोगों की मदद के लिए तत्काल प्रभाव से पाँच सौ करोड़ रुपए जारी किए हैं। राज्य के बाढ़ प्रभावित इलाकों में स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए गए हैं। मौसम विभाग ने राज्य के बड़े हिस्से में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है।